देखो लास्ट क्लास में इलेक्ट्रिक पोटेंशियल के कुछ टॉपिक अपन ने डिस्कस किए थे कि इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जो है होता क्या है। अपन ने बोला कि भाई एक यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज को इनफाइनाइट से किसी चार्ज के फील्ड में अपन जब लेकर आते हैं तो जो भी अपन वर्क करेंगे वो वर्क जिस चार्ज को अपन लेकर आ रहे हैं उसके पास उसकी पोटेंशियल एनर्जी के रूप में स्टोर हो जाता है। ठीक है, तो ये जो वर्क हुआ, ये वर्क जो है यदि अपन इस वर्क में उस चार्ज से डिनोट कर देते हैं, मतलब V जो पोटेंशियल है वो कैसे डिफाइन होता है, W बाई क्यू नोट से। ये वो Q नोट, ये वो चार्ज है जिसको अपन इन्फिनिटी से लेकर आ रहे हैं। Q नोट वो चार्ज होता है जिसको इनफाइनाइट से लेकर आ रहे हैं। तो इसके लिए अपन ने निकाला था कि V इक्वल टू अपना आ जाता है माइनस इंटीग्रेशन EDR। अरे आता है कि नहीं? छोटा सा डिस्प्लेसमेंट देंगे, कहां से ला रहे हैं? इनफाइनाइट से। कोई आपका पॉइंट है इलेक्ट्रिक फील्ड में, किसी चार्ज के इलेक्ट्रिक फील्ड में P, वहां पर लेके आ रहे हैं। ठीक है, पोटेंशियल एक स्केलर क्वांटिटी होती है। कैसी क्वांटिटी होती है? स्केलर क्वांटिटी, जिसको अपन मेजर करते हैं किसके अंदर? जूल पर कूलम में, जूल पर कूलम में, या यहां से इलेक्ट्रिक फील्ड से बोले तो क्या जाएगा? न्यूटन पर कूलम इंटू मीटर। क्या जाएगा? न्यूटन पर कूलम इंटू मीटर। ये क्या होती है, या इसको वो, वोट भी, इसको वोल्ट भी बोला जाता है, इसमें भी मेजर करते हैं इसको। समझ में आएगा नहीं? तो ये कुछ यूनिट्स मैंने आपको बताई थी इलेक्ट्रिक फील्ड की। फिर पोटेंशियल डिफरेंस, ये किसकी यूनिट थी? पोटेंशियल की। पोटेंशियल डिफरेंस के बारे में मैंने बोला था कि इलेक्ट्रिक फील्ड में किसी यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर लेके जाओ। आप कहां पर लेके आ चुके हैं? अपन इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर आ चुके हैं। तो इलेक्ट्रिक फील्ड में एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर जब अपन किसी भी यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज को लेके जाएंगे तो इस प्रोसेस में जो भी वर्क होगा वो वर्क जो है वो चार्ज के पास स्टोर हो जाएगा in the form of potential. समझ में आएगा नहीं? तो उसको अपन ने निकाला था कि भाई ए पॉइंट से बी पर लाते हैं तो VB माइनस VA लिखा था, इंटीग्रेशन माइनस यहां ए से कहा B E डॉट dr, ये आ गया था। ठीक है, फिर अपन ने एक इक्विपोटेंशियल सरफेस के बारे में डिस्कस किया था कि इक्विपोटेंशियल सरफेस होती क्या है। तो मैंने आपको बताया था इक्विपोटेंशियल सरफेस वाला टॉपिक जो है वो लास्ट पांच छह सालों के अंदर काफी बार पूछा गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि इक्विपोटेंशियल सरफेस होती क्या है। तो मैंने बोला इक्विपोटेंशियल सरफेस इलेक्ट्रिक फील्ड में एक ऐसी सरफेस होती है जिसके हर एक पॉइंट पर, जिसके हर एक पॉइंट पर पोटेंशियल का वैल्यू क्या होता है, इक्वल होता है। जिसके हर एक पॉइंट पे क्या होगा, पोटेंशियल का वैल्यू इक्वल होगा। और दूसरे वर्ड के अंदर अपन बोलें, इन अदर वर्ड अपन कह सकते हैं कि एक ऐसी सरफेस इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर जिस पर अपन पॉइंट चार्ज को, यूनिट पॉइंट आपका चार्ज है, यूनिट टेस्ट चार्ज है कोई, उसको उस सरफेस पर एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर अपन जब लेके जाएंगे तो वर्क डन का वैल्यू कितना होगा, जीरो। मतलब अपने को कोई भी वर्क डन नहीं करना पड़ेगा उस सरफेस के ऊपर किसी चार्ज को एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाने के लिए। दूसरा पॉइंट मैंने बोला था कि भाई आपका यहां पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो आपका इक्विपोटेंशियल सरफेस से क्या रहता है, हमेशा परपेंडिकुलर रहता है। इक्विपोटेंशियल सरफेस से क्या रहता है, हमेशा परपेंडिकुलर रहता है। मैंने यूनिट पॉजिटिव चार्ज के लिए, यूनिट पॉजिटिव चार्ज के लिए इक्विपोटेंशियल सरफेस ड्रॉ की थी। तो इक्विपोटेंशियल सरफेस जो है यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज के लिए कैसी आती है, in the form of concentric circles. किस रूप में आती है, कॉन्सेंट्रिक सर्किल्स के रूप में आती है, एक यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज के चारों ओर। ठीक है, फिर मैंने बताया कि भाई आपका इक्विपोटेंशियल सरफेस पर अपन किसी यूनिट टेस्ट चार्ज को एक जगह से दूसरी जगह पर लेकर जाएंगे तो डिस्प्लेसमेंट और इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच का एंगल कितना होता है, 90 डिग्री। कितना होता है, 90 डिग्री। देखो इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे होगा और आपकी इक्विपोटेंशियल सरफेस ऐसे होगी। ठीक है, तो इस सरफेस पे अपन चार्ज को यहां से यहां लेके जा रहे हैं, ऐसे या ऐसे कैसे मूव कराओ तो वो हमेशा इलेक्ट्रिक फील्ड के क्या होगा, परपेंडिकुलर। ठीक है, तो परपेंडिकुलर होने से अपन वहां पर पोटेंशियल का वैल्यू क्या देखते हैं, चेंज इन पोटेंशियल क्या आता है आपका, जीरो आता है। Del V equal to zero मिलता है। ठीक है, क्यों मिलता है, क्योंकि डीवी इक्वल टू अपन लिखते हैं आपका क्या आता है, ईडीआर कॉस थीटा। तो थीटा का वैल्यू क्या हो गया, 90 डिग्री। तो जब थीटा 90 डिग्री हो जाएगा तो कोस 90 जीरो होता है और डीवी का वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो। डीवी जीरो मतलब चेंज जीरो, और चेंज जीरो इसका मतलब वो क्वांटिटी उस सरफेस पर क्या रहने वाली है, कांस्टेंट। तो ये कुछ पॉइंट थे जो आपको इक्विपोटेंशियल सरफेस के लिए याद रखने हैं। एक दो डायग्राम बनवाया था मैंने। ठीक है, उसके बाद अपन ने डिस्कस किया था कि आपका जब इलेक्ट्रिक डाइपोल को, इलेक्ट्रिक डाइपोल के कारण किसी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल कैसे निकालते हैं। ठीक है, तो अपन ने बोला था कि भाई इलेक्ट्रिक डाइपोल की जो एक्सिस है उसे थीटा एंगल पर एक एक्सिस ले लेते हैं, ओपी बोला था अपन ने उसको। वो आपका जो एक्सिस है इलेक्ट्रिक डाइपोल की उससे थीटा एंगल पर होती है और उस पर आर डिस्टेंस पर एक पी पॉइंट लेते हैं। ठीक है, तो प्लस और माइनस चार्ज के कारण उस पी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड जो आया था वो अपना आया था K Q by R one minus K Q by R two. फिर अपन ने के क्यू को कॉमन लेके एलसीएम लेके अपन ने आर आपका two minus R one divide by R one R two, फिर R two minus R one और आर वन आर टू के वैल्यू अपन ने निकाले थे और उनकी वैल्यू निकालने के लिए अपन ने क्या किया था, ए और बी से दो परपेंडिकुलर डाले थे ओपी लाइन पर। डायग्राम है आपके पास, उस ओपी लाइन पर अपन ने परपेंडिकुलर डाले थे। ठीक है, किस प्रकार से डायग्राम था कि भाई एक चार्ज तो अपन ने रख दिया था इस प्रकार से प्लस, एक इस प्रकार से माइनस डाइपोल के लिए। ठीक है, ये डाइपोल का सेंटर ऑफ मास था, इससे आपका एक एक्सिस थी, वो कितने एंगल पर थी, थीटा पर, और इस एक्सिस पर आपका एक पॉइंट ले लिया था अपन ने। तो इस एक्सिस पर एक पॉइंट लिया था P, कैसा पॉइंट लिया था, P। उस P पॉइंट को यहां से मिला दिया था, ये डिस्टेंस R1 बोली थी, और यहां से मिला दिया था, ये डिस्टेंस अपन ने क्या बोली थी, R2। तो ये डिस्टेंस जो है अपन ने इसको क्या बोल दिया था, R2, और ये डिस्टेंस थी वो R थी। अपने पास रिलेशन जो निकल के आ गया था वो V इक्वल टू आ गया था K Q R two minus R one by R one R two, ये वाला रिलेशन आ गया। तो यहां पर अपने को R two minus R one और आर वन आर टू चाहिए, उसके लिए अपन ने इसको आगे बढ़ा दिया था। ये पॉइंट क्या था, O, ये A, ये B और ये पॉइंट था P। यहां से एक परपेंडिकुलर डाल दिया था इस पे, जिसको अपन ने N नाम दिया था। यहां से एक परपेंडिकुलर डाल दिया था, इसको बोला था अपन ने M। ये एंगल थीटा, तो ये भी क्या बन गया था, थीटा। फिर ये दोनों ट्रायंगल यूज करके अपन ने R1 R2 की वैल्यू निकाल ली थी और फाइनल यहां पर रख दिया था। तो V इक्वल टू क्या था, KQ, ठीक है, V इक्वल टू क्या था आपका, K P by R cube. एक मिनट।
क्या था formula final? KP by R square, और उसके साथ में था कॉस थीटा, और उसके साथ में था cos theta, KP cos theta by R square. फिर अपन ने बोला थीटा इक्वल टू अपन जीरो रखते हैं, तो जब थीटा जीरो रखेंगे तो ये ओपी लाइन जो है ये किसके पैरेलल हो जाएगी, किस पर आकर प्रोजेक्ट होगी आपकी इस एक्सिस पर, यानी ये पी पॉइंट जो है इस वाली लाइन पे कहीं पर होगा। तो जब थीटा जीरो हो जाएगा तो केपी बाई आर स्क्वायर आ जाएगा। एक्सियल लाइन पर किसी पॉइंट पर पोटेंशियल। इलेक्ट्रिक फील्ड क्या आता? Two KP by R cube. जब थीटा 90 रखें तो ये वाला जो पॉइंट है ये एकदम परपेंडिकुलर हो जाएगा, परपेंडिकुलर एक्सिस पे होगा, और थीटा 90 रखते ही कोस 90 जीरो हो जाता है, तो पोटेंशियल जो होगा इस केस के अंदर वो क्या रहेगा? जीरो। कौन सा केस है ये? इक्वेटोरियल लाइन वाला। इक्वेटोरियल लाइन पर किसी पॉइंट पर पोटेंशियल क्या रहता है? जीरो, पर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो नहीं रहता है। इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू आया था केपी बाई आर क्यूब. समझ में आया कि नहीं बात? तो ये अपन ने डिस्कस किया था कि भाई जब अपन इलेक्ट्रिक डाइपोल लेते हैं तो उसके कारण एक्सियल और इक्वेटोरियल आपका प्लेन या एक्सिस पे पोटेंशियल का वैल्यू कितना आएगा। तो एक्सियल लाइन पर तो आता है आपका KP by R square, equatorial आप पे आता है जीरो, उस पर जीरो ही रहेगा पोटेंशियल हमेशा। समझ में आया कि नहीं बात? उसके बाद अब नेक्स्ट केस जो डिस्कस किया था वो डिस्कस किया था अपन ने कि भाई अपन जब दो और दो से अधिक चार्ज का एक सिस्टम जनरेट करते हैं, एक सिस्टम बनाते हैं चार्ज का, तो उसमें अपन कितना वर्क करते हैं, तो वो वर्क जो है उस सिस्टम के पास उसकी पोटेंशियल एनर्जी के रूप में स्टोर हो जाता है। ठीक है, तो potential energy of system of charge ये अपना पॉइंट था। तो दो सिस्टम के लिए बनाया था कि भाई इनफाइनाइट पर दो चार्ज रख दिए, प्लस क्यू वन और प्लस क्यू टू, उनको वन और टू पॉइंट पर ला रहे हैं जो एक दूसरे से आर दूरी पर हैं। तो पहले जब प्लस क्यू वन को लेके आएंगे तो उसके अगेंस्ट में कोई भी वर्क करने वाला नहीं है, यानी उससे पहले कोई भी चार्ज नहीं है। प्लस क्यू वन को ले आओ, कोई वर्क नहीं करना पड़ेगा, तो वर्क नहीं करना पड़ेगा तो आपका वर्क डन क्या रहेगा? जीरो। जब पहला आ चुका होगा, जब दूसरा लेके आएंगे तो पहला उसका रिपेल करेगा, तो इस कंडीशन में अपने को क्या करना पड़ेगा? वर्क करना पड़ेगा, और ये वर्क जो अपन करेंगे ये उसके पास उसकी पोटेंशियल एनर्जी के रूप में स्टोर हो जाएगा। तो दो सिस्टम के चार्ज के लिए अपना वर्क डन कितना आया था बेटा? W equal to K Q one Q two by R, और यही क्या हो जाती है उस सिस्टम की पोटेंशियल एनर्जी, जिसको U से डिनोट करते हैं, कैपिटल U आता है। पोटेंशियल एनर्जी को किससे डिनोट करते हैं? कैपिटल U से।
तो ये उसकी पोटेंशियल एनर्जी हो जाती है टू सिस्टम ऑफ चार्ज की। फिर थ्री सिस्टम ऑफ चार्ज बनाते हैं कि भाई अपन ने इनफाइनाइट एक पॉइंट लिया, इनफाइनाइट एक ऐसा पॉइंट होता है जहां पर पोटेंशियल क्या रहता है, जीरो, और इस पॉइंट पर तीन चार्ज रखते हैं। अब तीन के लिए बनाना है तो plus Q one, plus Q two और प्लस क्यू थ्री, तीन चार्ज हैं। सबसे पहले अपन पॉइंट वन और पॉइंट टू लेते हैं, उनके बीच की डिस्टेंस अपन कितनी रखते हैं, आर वन टू। पहला चार्ज लेके आते हैं यहाँ पर, ये लेके आए अपन क्यू वन प्लस का, तो इससे पहले कोई चार्ज नहीं है तो वर्क डन क्या हो गया पहले के केस में, जीरो हो गया। फिर जब दूसरा लेके आएंगे तो पहला आ चुका है यहां पर, ये इसको क्या करेगा, रिपेल करेगा। तो इस कंडीशन में डब्ल्यू टू कितना करना पड़ेगा, K Q one Q two by R one two. भाई ये तो हो गया पहले ने जो पोटेंशियल जनरेट किया इस टू पॉइंट पर, वो इनटू जो चार्ज लेके आते हैं वो, ठीक है। फिर आपका निकालते हैं कि भाई आप तीसरा लेके आते हैं, तो तीसरा जब लेके आएंगे यहां से आपका तीसरा पॉइंट एक यहां बोल सकते हैं तीसरा पॉइंट है, सिस्टम ऑफ चार्ज बनाते हैं अपन इस प्रकार से, तीसरा पॉइंट लेके आते हैं। तो तीसरे पॉइंट को पहला भी रिपेल करेगा दूसरा भी रिपेल करेगा, क्योंकि यहां पर चार्ज पहले से बैठे हुए हैं। तो इन दोनों के बीच की डिस्टेंस आर वन थ्री, इन दोनों के बीच की distance R one two, sorry R two three, क्या बोलेंगे इसको, आर टू थ्री। इस डिस्टेंस को क्या नाम दे देंगे, आर टू थ्री। ये दोनों रिपेल करेंगे इसको। तो अब डब्ल्यू थ्री जो आएगा वो आएगा K Q one by distance कितनी है आर वन थ्री, और कौन सा चार्ज लेके आ रहे हैं Q three plus K Q two R two three, कौन सा चार्ज लेके आ रहे हैं क्यू थ्री। तो ये आपका वर्क डन हो जाएगा डब्ल्यू थ्री। सबका समेशन कर देंगे, टोटल वर्क आ जाएगा, और जो भी टोटल वर्क आएगा इस सिस्टम को बनाने में वही क्या होगा, पोटेंशियल एनर्जी। जो भी वर्क करेंगे वो पोटेंशियल एनर्जी में कंजर्व हो जाएगा। और यहां पर वर्क करने अगेंस्ट द आपका कौन सा फोर्स है, इलेक्ट्रिक फोर्स, और electric force is a conservative force. समझ में आएगा नहीं? तो यहां पर जो भी काम कर रहे हैं वो पाथ पे डिपेंड नहीं करेगा, किसी भी रास्ते से ले आओ। अरे आएगी नहीं बात समझ? किसी भी पाथ से आप चार्ज को लेके आओ वो आपका डिपेंड नहीं करेगा पाथ पर, क्योंकि वो आपका conservative force, electric force is a conservative force. समझ में आएगा नहीं? तो टोटल वर्क हो जाएगा यहां पर। फिर मैंने बताया था कि सीधा अपन कैसे कैलकुलेट करेंगे, जैसे चार, चार आपका चार्जेस का सिस्टम बनाना है, चार का, तो पहले को दूसरे के साथ, ठीक है, पहले को तीसरे के साथ, पहले को चौथे के साथ, फोर्थ के साथ, फिर दूसरे को तीसरे के साथ और दूसरे को चौथे के साथ, फिर तीसरे को चौथे के साथ। ये बन गए आपके, एक पेयर बना लिए अपन ने। तो इसमें पोटेंशियल एनर्जी अपन ने लिखा, लिखी थी कि पोटेंशियल एनर्जी अपन कैसे लिख सकते हैं, तो वो क्या आएगी, पहले के लिए आएगी के K Q one Q two, इनके बीच की distance R one two plus K Q one Q three, इनके बीच की distance R one three plus K Q one Q four, इनके बीच की डिस्टेंस आर वन फोर। ऐसे ही दूसरे को लिख दो plus K Q two Q three, बीच की distance R two three plus K Q two Q four, इनके बीच की distance R two four plus K Q three Q four, इनके बीच की डिस्टेंस आर थ्री फोर। इस प्रकार से ये टोटल वर्क डन आएगा जब चार चार्ज का सिस्टम बनाएंगे, फोर चार्ज का सिस्टम बनाएंगे, उसमें इतना वर्क डन करना पड़ेगा और ये ही वर्क डन उसके किस फॉर्म में स्टोर हो जाएगा, in the form of potential energy. समझ आया कि नहीं बात? अरे हाँ कि ना? फिर अगला जो पॉइंट डिस्कस किया था वो किया था कि भाई एक आपका इलेक्ट्रिक डाइपोल को इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर, इलेक्ट्रिक डाइपोल को इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रोटेट कराने में कितना वर्क डन किया जाएगा, समझ में आया कि नहीं? तो वो वर्क डन उस डाइपोल के पास उसकी पोटेंशियल एनर्जी के रूप में स्टोर हो जाएगा। तो वो अपन ने किया था ये वाला डेरिवेशन कि एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड लिया, उस इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर अपन ने एक डाइपोल को प्लेस कर दिया। पहले तो डाइपोल अपनी इक्विलिब्रियम बैलेंस कंडीशन में है, इधर क्या है माइनस, इधर क्या है प्लस, ये उसकी बैलेंस कंडीशन है। इधर क्यू ई लगा, इधर क्यू ई लगा, total force zero, balance condition में है। पर अपन इसको क्या कर रहे हैं, अपन इसको डी थीटा एंगल से, कितने एंगल से, इस डाइपोल को अपन डी थीटा एंगल से क्या करा रहे हैं, रोटेट कराना चाह रहे हैं। क्या कराना चाह रहे हैं, रोटेट। डी थीटा एंगल से इसको अपन रोटेट कराना चाह रहे हैं। तो डी थीटा एंगल से जब इसको रोटेट कराएंगे तो वर्क डन भी थोड़ा ही होगा, छोटा ही होगा, तो वो आ जाएगा डी डब्ल्यू। तो डी डब्ल्यू अपन ने लीनियर मोशन में पढ़ा था कि वर्क डन, वर्क डन क्या होता है लीनियर मोशन में, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। पर रोटेशनल मोशन में वर्क डन क्या हो जाएगा, टॉर्क, फोर्स की जगह क्या आ जाएगा, टॉर्क इनटू एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, तो टाउ इनटू डी थीटा ये आ जाएगा। फिर इसको अपन इंटीग्रेट कर देते हैं, ठीक है, इसको इंटीग्रेट कर देते हैं कि भाई अपने को इस वाले को रोटेट कराना थीटा एंगल से, कितने एंगल से रोटेट कराना है, थीटा एंगल से। जीरो इसकी इक्विलिब्रियम या बैलेंस कंडीशन है, वहां से लेके थीटा तक अपन इसको लेके जाते हैं। तो अपन ने चैप्टर फर्स्ट के अंदर पढ़ा था कि जब एक डाइपोल को अपन यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में रखेंगे तो उस पर क्या लगता है, टॉर्क लगता है, और उस टॉर्क का वैल्यू क्या आता है, पी ई साइन थीटा। अरे आया था कि नहीं, ये क्या आया था, पी ई साइन थीटा, जहां पर पी क्या था इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट, ई क्या था इलेक्ट्रिक फील्ड, और थीटा पी और ई के बीच का एंगल है। समझ में आया कि नहीं बात? तो इस वैल्यू को जब अपन यहां पर पुट करते हैं तो अपना वर्क डन जो निकल के आता है वो आता है भाई P E one minus cos theta, और यही उसकी पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में स्टोर हो जाएगा। अब इसको आप ऐसे भी कर सकते हो कि अपन इसको थीटा वन से थीटा टू तक रोटेट कराते हैं, तो थीटा वन से थीटा टू तक इसको इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रोटेट कराएंगे तो वर्क डन जो है वो इस प्रकार से आ जाएगा, cos theta one minus cos theta two. समझ आया कि नहीं बात? अरे हाँ कि ना? तो ये आपका क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाएगा। ठीक है कि इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर कैसे अपन किसी भी चार्ज को रोटेट कराएंगे तो कितना वर्क होगा, वो वर्क क्या हो जाएगा, उसकी पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगी। आज का जो टॉपिक है वो अपना है potential energy of an electric dipole. लिखो पोटेंशियल इलेक्ट्रिक फील्ड है इस, इस प्रकार से, और कहीं पर अपने पास एक पॉइंट है इनफाइनाइट, और उस पर रखा है एक इलेक्ट्रिक डाइपोल। क्या रखा है, एक इलेक्ट्रिक डाइपोल, जिसके पोल्स या डाइपोल के बीच की डिस्टेंस टू एल है और डाइपोल पर चार्ज कितना है, प्लस माइनस क्यू। उसको अपन उठा के कहां लेके आ रहे हैं, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में, पैरेलल उठा के लेके आ रहे हैं, और यहां पर रख दिया अपन ने यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में, अपन यहां पर उसको उठाकर लेके आ रहे हैं, यहां पर लाके रख दिया। ठीक है, इधर माइनस क्यू चार्ज, इधर प्लस क्यू चार्ज, दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी है, टू एल, डाइपोल के बीच के उठाकर ले आए। ठीक है, तो इस प्रोसेस में कितना वर्क डन होगा, तो जब अपन लेके यहां पर लेके आएंगे उसको इनफाइनाइट से, डाइपोल को यहां पर रखा आपका डाइपोल इनफाइनाइट पे जहां पे पोटेंशियल जीरो है, तो जब लेके आएंगे उसको तो देखो यहां पर माइनस क्यू चार्ज जो है, माइनस क्यू चार्ज और प्लस क्यू चार्ज इस पॉइंट तक जब आए तब दोनों बराबर डिस्टेंस कवर किए, यानी वर्क डन दोनों में बराबर हुआ, दोनों में अपोजिट डायरेक्शन में वर्क हुआ, एक प्लस चार्ज है एक माइनस चार्ज है, तो दोनों में अपोजिट वर्क होगा, और अपोजिट वर्क होगा तो यहां तक जब पहुंचेंगे तो वर्क क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, एक प्लस और एक माइनस।
जीरो आ जाएगा यहां तक। पर इस पॉइंट से आगे कौन पहुंचा है? माइनस चार्ज। कौन पहुंचा है? Minus charge. तो माइनस चार्ज को 2L distance तक डिस्प्लेस करने के लिए अपन ने वर्क किया है। इस सिस्टम में जब इनफाइनाइट से यहां लेके आए तो माइनस क्यू चार्ज को इस पॉइंट पर अपन इसको बी बोल दें और इसको ए बोल दें, तो ए पॉइंट पर लाने के लिए माइनस टू चार्ज को एक्स्ट्रा वर्क करना पड़ा टू एल डिस्टेंस डिस्प्लेस करने के लिए। तो एक्स्ट्रा वर्क कितना आया? W equal to force into displacement, और डिस्प्लेसमेंट कितना है बेटा यहां? Two L. डिस्प्लेसमेंट कितना है? टू एल का है भाई, टू एल ही तो ज्यादा चलेगा माइनस चार्ज, समझ आया कि नहीं बात? तो माइनस चार्ज पर कितना इलेक्ट्रिक फोर्स लग रहा है? माइनस क्यू ई। अरे कितना लग रहा है? Minus Q into E into two L. अरे यही तो लग रहा है, क्या बन जाएगा ये? Minus two Q L into E बन गया कि नहीं ये? अब देखो अपने पास एक क्वांटिटी थी स्मॉल पी, जिसको अपन क्या बोलते हैं? Two Q L. तो यहां पर वर्क डन कितना हो जाएगा? Minus P into E. तो इतना वर्क अपन उसको इनफाइनाइट से इलेक्ट्रिक फील्ड में लाने के लिए करें। रोटेशन के लिए कितना वर्क किया? रोटेशन के लिए इसको अपन डब्ल्यू वन नाम दे दें, इस वर्क को कितना नाम दे रहे हैं? W one. रोटेशन के लिए वर्क कितना किया अपन ने? PE one minus total work कितना किया? W equal to total work W one plus W two. W one कितना आया? Minus PE. W two कितना आया? वन माइनस कॉस थीटा। तो ये कितना हो गया? Minus PE plus PE और माइनस पीई कॉस थीटा। तो पीई से पीई क्या हो जाएगा? कैंसिल हो जाएगा, ये कैंसिल हो गया। तो W इक्वल टू आ गया आपका माइनस पीई कॉस थीटा। ठीक है, क्या आ गया? माइनस पीई कॉस थीटा आ गया। अब देखो यहाँ माइनस की दिक्कत नहीं होनी चाहिए, यहाँ माइनस की प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। माइनस साइन जो है आपका यहाँ, यदि अपन इसको उलट देंगे, यदि प्लस का इधर और माइनस का इधर कर देंगे तो ये क्या आ जाएगा? प्लस का साइन आ जाएगा। समझ आया कि नहीं बात? तो यहां पर देखो अपन इसको लिख सकते हैं कि W इक्वल टू क्या आ गया? P माइनस का डॉट E।
अरे लिख सकते हैं कि नहीं? डॉट प्रोडक्ट क्या होता है? दो वेक्टर क्वांटिटी का डॉट प्रोडक्ट स्केलर क्वांटिटी देता है। तो कॉस थीटा किसको बता रहा है? डॉट प्रोडक्ट को। समझ आया कि नहीं बात? फिर स्पेशल केस करते हैं कि आपका कॉस थीटा ये हो, कॉस थीटा जीरो, वो आगे करेंगे। एक बार रोकना। जो कि है इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एंड कैपेसिटेंस। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल हो गया है खत्म। अब अगला थ्योरेटिकल पोर्शन है वो है कैपेसिटेंस, ठीक है। और कैपेसिटेंस में सबसे पहली चीज पढ़ रहे हैं अपन DIELECTRIC SUBSTANCE. तो देखो, जब अपन ने सेमीकंडक्टर वाला चैप्टर पढ़ा था तो वहां पर अपन ने डिस्कस किया था कि भाई जो मटेरियल होते हैं कंडक्टर, इंसुलेटर, सेमीकंडक्टर, उनकी बेसिक डेफिनेशन डिस्कस की थी कि भाई कंडक्टर वो मटेरियल होते हैं जो अपने अंदर से इलेक्ट्रिसिटी को पास करते हैं, ठीक है। क्यों करते हैं? क्योंकि इनके अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं। एग्जाम्पल भी देखे थे अपन ने, क्या होता है एजी, ठीक है, कॉपर, एल्यूमिनियम, आयरन, सबसे ज्यादा एजी की सीक्वेंस में बताया है मैंने, ठीक है। उसके बाद इंसुलेटर वो मटेरियल होते हैं जो अपने अंदर से करंट को या इलेक्ट्रिसिटी को पास नहीं करते हैं, ठीक। क्यों? क्योंकि इनमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स बहुत ही कम पाए जाते हैं, negligible amount of free electrons are present, ठीक है। अगले डिस्कस किए थे अपन ने सेमीकंडक्टर। सेमीकंडक्टर के बारे में अपन यहाँ सेमीकंडक्टर की बात नहीं आएगी। सेमीकंडक्टर के बारे में अपन ने क्या बोला था कि इनकी जो कंडक्टिविटी है या इनकी जो इलेक्ट्रिसिटी को अपने अंदर से पास करने की कैपेसिटी है वो कंडक्टर से तो कम होती है बट इंसुलेटर से ज्यादा होती है। इनको डिस्कस किया था अपन ने, सेमीकंडक्टर चैप्टर पढ़ा था, पर उसकी यहां पर बात नहीं होगी। यहां पर कौन से मटेरियल की बात होगी? DIELECTRIC SUBSTANCE की बात। DIElectric वो मटेरियल होंगे जो अपने अंदर से इलेक्ट्रिक करंट को पास नहीं करते हैं, अपने अंदर से इलेक्ट्रिक करंट को पास नहीं करते हैं, पर, पर इन मटेरियल को जब एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रखा जाएगा तो ये अपने अंदर इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट जनरेट करने लग जाते हैं और एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड के अलाइन हो जाते हैं, उससे मतलब उसको सपोर्ट करते हैं। एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में जब इनको रखा जाएगा तो ये इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट बनाते हैं और एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड के अलाइंड हो जाते हैं।
तो इस प्रकार के मटेरियल जो हैं वो कौन से होते हैं? DIElectric मटेरियल्स। जैसे आपका वैक्स है जिसको मोम बोला जाता है, ठीक है, कागज होता है, समझ में आया कि नहीं? ये आपके क्या हैं? DIElectric मटेरियल होते हैं कि ये इलेक्ट्रिसिटी तो पास नहीं करते हैं, पर जब इनको एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा जाता है तो ये इलेक्ट्रिक जो इफेक्ट है, इलेक्ट्रिक इफेक्ट जो है उसको इंडिकेट करते हैं, उसको शो करते हैं। इस इफेक्ट के अकॉर्डिंग क्या होता है कि जब इनको एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा जाएगा तो ये इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट बनाएंगे। समझ में आएगा नहीं? क्या बनाएंगे? इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट, और इलेक्ट्रिक फील्ड के अलाइंड हो जाएंगे। तो इन मटेरियल को क्या कहा जाता है? आपका DIElectric SUBSTANCE कहा जाता है। और ये जो डाइपोल बनाने की जो इनकी कैपेसिटी है या डाइपोल बनाने की इनकी जो आपका नेचर है, इसी को कहा जाता है पोलराइजेशन। ठीक है, क्या कहा जाता है इसको? पोलराइजेशन। इलेक्ट्रिक डाइपोल का पोलराइजेशन हो गया है। समझ में आया कि नहीं बात? अब यहां पर अपन दो प्रकार के आपके DIElectric मटेरियल के बारे में पढ़ते हैं। एक तो होता है आपका पोलर और एक होता है non polar. Polar dielectric substance और एक होता है नॉन पोलर DIElectric SUBSTANCE. तो देखो, पोलर DIElectric SUBSTANCE वो होंगे जिन substance के अंदर मॉलिक्यूल्स के पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस जो होते हैं, मॉलिक्यूल्स के पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस जो होते हैं उनका मास सेंटर, समझना ध्यान से इस बात को, मैं क्या कह रहा हूं कि पोलर आपके DIElectric SUBSTANCE वो substance होंगे जिनमें substance के अंदर जो मॉलिक्यूल होंगे उन मॉलिक्यूल के पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस जो होंगे उनके मास सेंटर, उनके मास सेंटर एक दूसरे से सेपरेट होते हैं, अलग-अलग होते हैं। तो इस प्रकार के substance क्या कहलाएंगे आपके? Polar dielectric substance. For example HCl है, क्या है? HCl, H2O है, ये किसके एग्जाम्पल हैं? पोलर DIElectric SUBSTANCE के। इनके मास सेंटर क्या है बेटा? अलग-अलग हैं। किनके मास सेंटर? इनके अंदर जो मॉलिक्यूल प्रेजेंट है उनके पॉजिटिव और नेगेटिव आयन के।
तो ये जो substance है, जब इनको एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में नहीं रखा जाएगा, in the presence of external electric field, तो इनके अंदर डाइपोल मोमेंट तो होता है, पर मॉलिक्यूल का डाइपोल मोमेंट रैंडमली अरेंज्ड होता है। इस प्रकार से डाइपोल होगा इनका, इस प्रकार से। तो यहां पर नेट इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट जो होगा वो क्या हो जाएगा, Zero. Net electric dipole moment क्या हो जाएगा, जीरो। कोई इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट नहीं है। क्यों? क्योंकि यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड भी क्या है, जीरो है, कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं दिया गया है इनको। In the absence of external electric field, net electric dipole moment in the polar substance is zero. कोई भी आपका यहां पर इलेक्ट्रिक डाइपोल जनरेट नहीं होगा जब इलेक्ट्रिक फील्ड में इनको नहीं रखा जाएगा। पर जैसे ही इन substance को अपन एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रखेंगे, मान लो ये आपका substance था, ये इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन है, इसमें इसको रख दिया, तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या करता है, पॉजिटिव पॉजिटिव जो आयंस होते हैं उनको अपने साथ लेके चलता है, नेगेटिव को धक्का मारता है पीछे की तरफ। तो इनके अंदर इस प्रकार से यहां माइनस यहां प्लस, यहां माइनस यहां प्लस, यहां माइनस यहां प्लस, इस प्रकार से अब यहां पर क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट। यहां पर भी था इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट, पर वो रैंडमली अरेंज था, और रैंडमली अरेंज होने से किसी का कुछ किसी का कुछ, नेट क्या हो रहा था, जीरो। कब? Absence of electric field. जब इलेक्ट्रिक फील्ड में इनको रखा गया तो यहां पर net electric dipole moment zero नहीं होगा, मतलब इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट अब जनरेट हो गया है। इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट क्या हो गया है, अब जनरेट हो गया है। कब? जब इनको एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा जाता है। समझ आया कि नहीं बात? दो ही चीज याद रखनी है। पोलर substance क्या होते हैं? Polar substance, polar dielectric substance वो substance होते हैं जिनके मॉलिक्यूल्स के, आपके मॉलिक्यूल्स के पॉजिटिव और नेगेटिव आयन के मास सेंटर डिफरेंट डिफरेंट होते हैं, अलग अलग जगह होते हैं। ठीक है, तो जब ये अलग अलग जगह होते हैं तो इस प्रकार के मॉलिक्यूल क्या कहलाते हैं, पोलर DIELECTRIC SUBSTANCE कहलाते हैं। और इनके एग्जाम्पल मैंने आपको बताए। ये कब इनके अंदर net electric dipole moment generate नहीं होगा, जब कोई भी इलेक्ट्रिक फील्ड इनको नहीं दिया जाएगा, और जब इनको इलेक्ट्रिक फील्ड दिया जाएगा तो ये क्या करेंगे, नेट इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट बना लेंगे। समझ में आया कि नहीं बात? अरे हाँ कि ना? तो एक मिनट रोकना।
देखो दूसरा पॉइंट है नॉन पोलर DIELECTRIC SUBSTANCE। तो नॉन पोलर DIELECTRIC SUBSTANCE क्या होंगे? वे substance जिनके मॉलिक्यूल्स के पॉजिटिव और नेगेटिव आयन जो हैं वो एक दूसरे पर कोइंसाइड करते हों या एक दूसरे के साथ कोइंसाइड करते हों, तो वो क्या हो जाएंगे आपके नॉन पोलर DIELECTRIC SUBSTANCE हो जाएंगे। इसके लिए एग्जांपल जो है आपका वो हो जाएगा O2, N2, H2। ये आपके जो मॉलिक्यूल्स होते हैं ये कैसे होते हैं, ये जो आपके एग्जाम्पल है ये मैंने किसके लिखे हैं, नॉन पोलर DIELECTRIC SUBSTANCE के लिए। फिर से जब इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर इनको नहीं रखा जाएगा तो ये net electric dipole moment zero बनाएंगे। इस प्रकार से नेट जो इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट है वो क्या है बेटा, जीरो है इलेक्ट्रिक फील्ड के एब्सेंस में। और जब इलेक्ट्रिक फील्ड में इनको रख दिया जाएगा तो नेट इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट ये बना लेते हैं। ठीक है, ये है in the absence of external electric field, ये है presence of external electric field. और नेट जो यहां पर इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट बनता है वो जीरो के इक्वल नहीं होता है, मतलब यहां पर नेट इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट बनता है। लिख लिया इनको, लिख लिया, नेक्स्ट कर दूं। देखो नेक्स्ट चीज जो है पोलराइजेशन।
पोलराइजेशन DIELECTRIC SUBSTANCE में पोलराइजेशन क्या होता है कि जब इन DIELECTRIC SUBSTANCE को अपन एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में रखेंगे तो ये इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट बनाते हैं। इसी प्रोसेस को कहा जाता है पोलराइजेशन। समझ में आया कि नहीं कि इन आपके DIELECTRIC SUBSTANCE को जब एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा जाएगा तो ये क्या बनाते हैं, इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट बनाते हैं। इसी को कहते हैं अपन पोलराइजेशन, प्रोसेस ऑफ पोलराइजेशन। ठीक है, एक होता है पोलराइजेशन वेक्टर। ठीक है, तो किसी substance के एकांक यूनिट वॉल्यूम के अंदर, किसी substance के यूनिट वॉल्यूम के अंदर कितने इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट जनरेट हुए, यूनिट वॉल्यूम के अंदर किसी भी DIELECTRIC SUBSTANCE के यूनिट वॉल्यूम के अंदर कितने इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट बने, उसी को कहा जाता है पोलराइजेशन वेक्टर। उसी को क्या कहते हैं, पोलराइजेशन वेक्टर। दो चीज हैं, एक तो मैंने पोलराइजेशन बताया कि जब अपन किसी भी इलेक्ट्रिक DIELECTRIC SUBSTANCE को इलेक्ट्रिक फील्ड में रखेंगे तो उसके अंदर इलेक्ट्रिक डाइपोल जो बन रहे हैं, इसी प्रोसेस को ही कहा जाता है पोलराइजेशन। और DIELECTRIC SUBSTANCE के यूनिट वॉल्यूम के अंदर, DIELECTRIC SUBSTANCE के यूनिट वॉल्यूम के अंदर कितने इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट प्रोड्यूस हुए उसको कहेंगे अपन पोलराइजेशन वेक्टर। और पोलराइजेशन वेक्टर डिनोट किया जाएगा कैपिटल पी वेक्टर से। समझ में आएगा नहीं, पोलराइजेशन वेक्टर किससे डिनोट किया जाएगा, कैपिटल पी वेक्टर से। ठीक है, और पोलराइजेशन वेक्टर जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है इलेक्ट्रिक फील्ड के। किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड के। और जब ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हटता है तो एक कांस्टेंट आता है जिसको बोलते हैं काई, जिसको क्या बोलते हैं, काई। इलेक्ट्रिकल ससेप्टिबिलिटी, क्या बोलते हैं इसको, इलेक्ट्रिकल ससेप्टिबिलिटी। और ये ये कांस्टेंट ये बताता है कि जब अपन किसी DIELECTRIC SUBSTANCE को किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में रखेंगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड में रखने पर उसके अंदर कितने ज्यादा electric dipole moment per unit volume में बनेंगे। ये क्या बना बताता है, electric dipole moment in per unit volume of an of a dielectric substance, कि किसी भी DIELECTRIC SUBSTANCE के यूनिट वॉल्यूम के अंदर कितना आपका इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट बना। तो जितना ज्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड होगा उतना ही ज्यादा क्या बनेंगे, आपके इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट बनेंगे पर यूनिट वॉल्यूम के अंदर। समझ में आया कि नहीं? और इसको बोला जाता है ससेप्टिबिलिटी।
अभी बताऊंगा। इसको क्या बोला जाता है? इलेक्ट्रिकल ससेप्टिबिलिटी। समझ में आया कि नहीं बात? रोकना एक बार।